फाइनली गाईज, फाइनली पहुच गये हम, ये है सुपरमार्केट यहां का नाल्चिक का सबसे PAS वाला जहां हम रहते हैं, सबसे PAS वाला सुपरमार्केट, तो अब हम अंदर जाते हैं, जहां पर लिफट है, तो तम कैसी लग रही अभी? आज हम जा रहे हैं और यहां पर है देया मौल तो उसमें हम समान लेने जा रहे हैं करि explored world सारे समान को गाे हैं जो खाने पीने के हैं तो वहाँ जा रहें आज थोड़ा दूप बहुत है तो आज मैंने यह केप पाहुआ लिया है वह तेज़ दूप है हं महाल जाने के लिए केप करने की यह कद पड़ेगी तो हमें केप से जाना पड़ेगा कर रंब लानी है और राइस लाने हैं दाल लाने हैं और जो भी वेजटेबल्स मिल जाएंगे वो हैंडवास लाने हैं और सर्फ लाने हैं तो यह सब बहुत सारे चीज रहें बहुत सी सबीह जुवा हैं हम हैं हजारों में अब की कमेजरा है वर चीज खास है अब है जो है वो समा आय कि मैसाई तो रभा है अब है जो है वो समा तुम्हे रह सके, ऐसी जीत अब चाहे जिन्दगी ऐसी जीत अब चाहे जिन्दगी इसानी हमें सजा है, हम हैं बजारो के है. सबकी नजर यहाँ है, अर छीज राज है शाज है सहाँ किता गर्मी है अचया कि यहां पर भी गरीब बैठे होते हैं मांगते रहते हैं कि क्रॉस कर रहे हैं पर हम टेक्सिस जाने वाले थे हैं फिर हमने सोचा क्यों टेक्सी से जाएं पैदल ही जलते हैं मज़ा भी आएगा और फड़ा एक्सपोर भी कर लेंगे यह हैं यहां के पेट्रोल और डीजल के रेट आप देख लो कितना सस्ता है यहां पर यह पेट्रोल पंग 40-45-50 में मिल जाते हैं एक लिटर तेल और इंडिया में तो भाई बात ही नहीं करना उसका अगर इसाब इत्ती ज्यादा कर्मी गर्मी से ब्रौहाल हो गया हमारा अगर्मी इंडिया में भी नहीं होगा भी तो महां बारिस होने रगे यहां पर तो बहुत ही ज्यादा कर्मी है कि वेट करते हुए यह रेड़ लाइट का यह ऐसे भी बैड़ जाते हैं अपन यह ऐसे ऐसे हैं घर यहां पर कि यह भी जो मेरे पीछे है यह भी है सुपर मार्केट टाइप से कॉफी हाउस भी है लेकिन हमें बहुत बड़े सुपर मार्केट में जाना है एक तो इत्तिक गर्मी है और मैंने ऊपर से यह ब्लैक वाला स्ट पहल लिया तो और भी ज़्यादा गर्मी लग रही है मेरे को कि यह लोग क्या स्पीड से जल रहे हैं मैं भी पिंच जलता हूं जल्दी यल्दी यह जो मसेन थे साफ करते जा रही थी है रोड को साफ कर रही थी अभी तुझा रहे हैं टैक्सी से लेकिन आते वक्त हम नहीं अभी तुझा रहे हैं पैदल आते वक्त टैक्सी से आएंग और गाइज क्या मस्त मस्त वीव हैं दिखाता हूं आपको मस्त मस्त वीव बहुत प्यारा प्यारा व्यू है आज तो गर्मी से बुरा हाल हो गया पसीने से हालत खराब हो गई है आज यह जो बिल्डिंग देख रहे हो यह अंडर कंस्ट्रक्शन है जैसे काम चली रहा है यह बन रही है अभी हमारे अगे रसियंस लड़की चल रहे है क्या स्पीड से बाग रहे हैं वो लोग मेरे को भी कवर करना पड़ेगा चाया की तलाज से हमें अब कि यहां पर बैठना पड़ेगा थोड़ा देर उसके आगे लहर रहे हैं तो उपड़ नीचे उतारे से वहां पर है एक चर्च जो मैंने दिखाया था था शाद दिखाय नहीं है अभी कुछ चाय चाय शहन बिला है तो चाय में चल रहे हैं बहुत जादा गर्मी जहां ठंड तो बढ़ती है फंट बहुत माईनस में जाता है लेकिन गर्मी में मैं घर्मी जब मौसम आता है तो बहुत जादा डर्मी परती है अभी हो फ्रक दाख को यहां के लोगों को भी दिखाते चल रहा हूं घृति मैं पर कैसे पेहनते हैं यहां पर उन और संग इस लीडां कर्मी हो या मम्मी चार्चे चाई है मिलता हैं सब स्कर्ट टाइब से पहनते हैं और कुछ पैंट टाइब से पहनते हैं साड़ी तो कोई जानता ही नहीं यहाँ पर गाइस सब यह खड़े हैं अब खुल गई यह इतनी गया इतनी बड़ी गड़ी लबनी एक बात बताऊं कभी भी दूप हो ना तो यह ब्लैक ब्लैक वाले कपड़े पहन के मत जाया गर हो और ज्यादा बहुत ज्यादा गर्भी लगती है छोटा सा ऐसा है बस पहुंची है वह जो आपको रेट रेट दिख रहे हैं वहाँ पर लाल लगलर की वही है बिल्डिंग व सबसे पास वाला जहां हम रहते हैं सबसे पास वाला सुपर मार्केट हो तो अब हम अंदर जाते हैं कि यहां पर लिफ्ट है अब कैसी लग रही है अभी हालत खराब यह है मॉल तो अमबच को पैसे डालने हैं एटीम में तो यह डाल रहे हैं पैसे और मैं हूँ बैठा यहां हालत खराब हो गई यह फिर से हमें दिखे यह नकली पेंड़ पहुत है यह जो होते हैं मॉल के अंदर यह नकली होते हैं तो अधर भी लगा हुआ है एक नकली यह पैसे निकल लेए पैसे डल रहे हैं यह लड़कों का यह हाला अधर तो हम लोग वास्रूं गये थे तो उसमें उसके बाद फिर नितिन और अमभुज मिली नहीं रहें वह लो कहीं चले गए हैं उनका वेट कर रहे हैं मैं आगया डियनिस के अंदर यह है डर चेक कर रहे हैं यह क्या है नीची इसमें चमक रहे है दो देख नीची मस्तर कैसे चमक रहे है यह 38,000 की है यह अच्छी दिखाऊं यह टीवी यह समान रख लिए हैं अपन तो गाइस हमने पुरा समान ले लिया है अब हम जा रहे हैं होस्टल अपने होस्टल और अभी अभी टैक्सी कर दिया हमने यह जो है यह हमारी समान है हमारा और यह जो है यह अंबुज का है वो कम ही लिया है जा रहा है घर तो अभी कुछ हपतों के लिए बस मेरे पीछे कार देख रहे है रेटक लगती यह यह है आफ़र वाला जो भी जीतेगा ही ना उसको मिलेगा यह कार भाई साहब 164 174 की टैक्सी हो रही है यहां से यहां से लबग तीन किलुमेंटर चार किलुमेंटर दूर होगा यहां से हमारा होस्टल और 165 की टैक्सी कि अधिन किया था वो कटे जा रहा है तीन साथ चीन सो कट गया थे फिर फिर मैं उसको कॉलोल किया कॉलोल ही नहीं उठाए आगे में टेगा है आगे अगे कि कि अन्य आगे में कि यहां ऐगे मैं पंखे गया हाओ अब इस बॉझत गया है तो आगे हाई हाई ओ भाई ये पहुंच गए रूम तो गाइस हम अब पहुंच गए हैं अपने होस्टल बहुत ही जादा गर्मी थी और क्या करना हालत खराब हो गई समान भी आ गया अब जा रहे हैं थोड़ा अराम करने अभी के लिए बस हिता ही मिलते हैं आपको नेक्स व्लोग में देखने के लिए धन्यवाद जैहिंद जैहारत पाका पाका